Bitcoin pump कर रहा है उसके बाद भी altcoins dumb कर रहे हैं ऐसा क्यों हमें होता देख रहा है Bitcoin के अंदर यहां से next moment हमें क्या देखने को मिल सकता है एक सवाल का जवाब मैं आपको यहां पर देन की कोशिश करूँगा 15 से जादा altcoins का analysis आपको यहां पर मिलेगा जहां पर बहुत सारी trades भी आपको मिल सकती है जैसे कुछ दिन पहले मैंने आपको एक hopi coin नाम का coin था इसके trade दी थी जो कि आज almost 70% का profit हमें दे चुका है अगर आपने buy करा था तो comments में मुझे जहूर बोता हीगा नव वीडियो को start करें bitcoin के 4-hour chart के साथ तो यहां पर हम देख सकते हैं सबसे पहले हमारी starting का हम पर होती है जब हमें एक crossover देखने को बलता है एक golden cross 4-hour chart के देखने को बलता है यहां पर जहां पर मैंने आपको बताया था कि basically एक golden cross 4-hour है और हम buy कर सकते हैं चाओ तो आप मेरी previous वीडियो की देख सकते हो यहां पर golden cross के उपर आपको मेरी वीडियो देखने को मिलजेगी जहां पर बोला भी था कि यह last chance हो सकता है यहां पर buy करने का ठीक है उसके बाद हमें एक लगता rally देखने को मिली rally आने के बाद price ने एक नया high यहां पर लगया था almost 65,000 dollar का उसके बाद यहां से rejection हमें देखने को मिलता है और उस rejection के बाद price बुरे तरह के से fall करता है जहां पर लोग expect करना start करेते हैं कि 50 के जाएगा 40 के जाएगा बट actual में price उतना नहीं जाता है and finally जब यहां पर US का CP data आता है एक बार fit से हमें same level से recovery देखने को मिलती है and एक trend line का breakout यहां पर देखने को मिलता है जहां पर जो downtrend यह मुना था वो break होता है यहां पर मैं आपको दुबार से entry बताता हूँ बहुत लोगों ने मेरे साथ यहां पर entry ली जो अभी अच्छे खाते profit में यहां पर हैं जिन्हों ने उस समय पर मेरे साथ में देख लिया था जब मैंने आपको बार बार चीक चीक के बताया था कि भाया fear or greed यहां पर 50 के उपर है neutral है सारे जीदे positive हैं बिटकोइन के इंदर pump आ सकता है अगर आप नहीं दिली होगी अच्छे पैसा आप यहां कमा चुके होगे अब ही currently बात करें तो बिटकोइन का एक major राइस रंसा 661 डॉलर का जो यहां breakout हो चुका है उसके उपर price rate करना start हो चुका है अच्छे चीज़ क्या है कि price के अंदर अगर आप अभी देखोगे अच्छी volumes भी हमें देखने को मिलती है उसके साथ-साथ अगर यहां पर हम bitcoin dominance को देखते हैं तो वो यहां पर तेजी के साथ pump कर रहा है अच्छी बिटकोइन के इतना pump आया है जब भी यहां पर market bullrun के अंदर जारी होती है सब से पहले bitcoin पंप करता है bitcoin एक नहीं टॉप लगाता है फिर bitcoin sideways जाता है जहां पर old coin dominance पंप करता है और हम एक old season देखने को मिलता है तो अभी हम bitcoin वाले face के इंदर चल रहा है जहां पर bitcoin ने अभी तक नया all time high दुबारा से नहीं लगाया है high लगाने में मेरे साब से इसको कुछ दिन और लग सकते है और अभी आप इस समय पर फियर और गृट देखते हो तो 73 के उपर आ चुका है जो कि कहीं नगे indicate करता है कि जादा से जादा यह 80 के आसवाद जाएगा dead means की chances are very high कि 70,000 डॉलर तक का हमें high देखने को मिलेगा वहां से direction देखने को मिल जाएगा ना अगर आप bitcoin का फोरा चार्ट देखते हो तो फोरा चार्ट के recording यहां पर एक bull flag type formation हुई थी जिसका breakout हो चुका है और इस चार्ट के recording यहां पर हम bitcoin के अंदर एक long का anti ले सकते हैं वाट वो long बहुता risky होगा विकास इस समय पर आप देखी सकते हो कितने जादा लोग यहां पर greed हो चुके हैं जिस वएसे जादा बढ़ा पाम आने के chance पर बहुत कम हमें देखने को मिल रहे हैं बट अगर आपको risk लेना है तो मैंने personally यह long trade यहां पर bitcoin के लिया है सिर्फ 2% का stop loss है target हम easily यहां पर 69,900$ के राज़ पस लेके चल सकते हैं तो 3% का target आपको यहां पर मिल जाएगा short term के लिए बागे अगर आप bitcoin का daily chart देखते हैं तो यहां पर हम एक बहुत बड़े breakout level के उपर आ चुके हैं अगर 68,000$ के उपर एक daily candle closing हो जाती है तो maybe हमें यहां पर थोड़ा sideways देखने को मिले फिर एक नया pump देखने को मिल जाए जो यहां पर एक नया all time high view हो सकता है अगर मैं आपको expectation बता हूँ अपनी तो मेरी expectation सिंपल सी है यहां से एक short term pump मैं expect कर रहा हूँ bitcoin की price में जो maybe 70,000 या 72,000$ हो सकता है यहां से direction लेके एक correction वापस हमें 66,000$ या 64,000$ का देखने को बिल सकता है जहां पर price एक support बनाएगा side will movement करेगा और उसके बाद हमें अगली rally देखने को मिलेगी यह पूरी expectation है मेरी बागी जैसे कि मैं आपको बताया था October के last में यहां पर November की starting में pump हमें देखने को मिल सकता है वो चीज़ हमें यहां पर देखने को मिल रही है अब यह pump तभी continue होगा जब November की starting में यहां पर US के election के दिखने को मिल जाएंगे और वहाँ पर Donald Trump जीच जाते हैं तो अगर Donald Trump by chance हार जाते हैं तो maybe यह pump आपको continue होता बाद नहीं दीखे और यहां से हमें एक बड़ा crash भी देखने को मिल जाए तो जो बड़े crash वाली condition है जहां पर हम 60,000 डॉलर के भी नीचे जा सकते हैं वो तभी बनेगी जब Donald Trump यहां पर हारते हैं otherwise chances are very high कि एक नया all-time हाई हमें यहां पर देखने को मिलेगा अगर Donald Trump इले action के दिखने को जीच जाते हैं अगर बात करें old coin dominance और bitcoin dominance की तो bitcoin dominance अभी काफी bullish देखने को मिल रहा है मेरे साथ से 60% के आसपास से हमें bitcoin dominance के इना rejection देखने को मिलेगा इसके बाद bitcoin का परिद अगर sideway जाता है फिर हमें old coin dominance पर्म करता हो देखेगा जहां पर एक अच्छा old season देखने को मिल सकता है तो अभी अगर आप interested हो buying में आपको spot buying करनी है तो old coins can be a good option जो इस समय पर आपको dip emble रहा है जैसे कि RV हो गया, injective protocol हो गया काफी सस्ते में इस समय पर आपको यह coins मिल रहा है तो मैंने आपको अपनी expectation बदा दी है bitcoin को लेके all over यह update है bitcoin का कि थोड़ा सा pump उसके बाद एक correction हमें देखने को मिले बागे आपको कर लगता, comments के दर share कर सकते हो next बात करते हैं आप लोग के all coins के बारे में and एक-एक all coins का update लेने की यहाँ पर कोशिश करते है तो पहला question था magic coin को लेके जो एक trend line से बागा rejection ले आता बट इस बार chances are very high कि यह trend line का breakout हमें देखने को मिल जाए तो अगर आप magic coin के अंदर interested हो and आपको spot में बाइंग लेनी है तो अभी currently buying बन रही है यहाँ पर buy लिया जा सकता है and अगर आप current price पर buying करते हो तो जो इसका target रहेगा वो 0.41 dollar का हमें पहला देखने को मिल जाएगा आप ठीक है तो अगर आप interested हो तो ले सकते हो भाई totally depends on you बागे थोड़ा डिसकी दबूर हो सकता है because इस समय पर between काफी top के उपर चल रहा है उसके बाद sun coin को लेके question था जो कि आप currently देख सकते हो फॉल करा बुरे तरीके से बड़ेस प्रटेक्ट के इंदर अगर आपको एक अच्छी buying करनी है तो 0.01657 ये level अच्छा रहेगा मेरे साब से यहाँ से एक बड़ा jump आने के चांस रहेंगे तो यहाँ पर यहाँ तो limit order लागे चोड़ सकते हो यहाँ पर wait कर सकते हो कि price यहाँ तका है यहाँ पर एक green bullish candle बनाए तो हम anti लने चाहें उसके बाद next question था myro coin को लेगे जो अच्छा का सा connection लिया था मैं आपको बोला सा connection लेगा इसका actual buying level मेरे साफ से 0.09566 के आसपास है यहाँ तकारगा तो buying बनेगी बाग अगर आपको एक risk की buying लेना है तो current price पर भी buying बन सकती है because उसने अपना previous high को break कर दिया है यहाँ पर एक अच्छी recovery के chances बन रहा है लेकिन मैं personally यहाँ पर recommend नहीं करूँगा मेरे साफ से actual buying level यही रहने वाला है जहाँ पर एक perfect details रहम है मायरो का देखने को मिलेगा next question था reef coin को लेकर जो बहुत बुरे जरी के से crash कर रहा है and almost bottom level के उपर trade कर रहा है old coin dominance को मुझे लगता है इसके उपर भार impact पड़ा है अभी currently अगर आप interested हो यहाँ पर reef coin के अंदर तो bottom level के उपर है खरीदा जा सकता है इतना risk की नहीं है क्योंकि bottom level के उपर है तो यहाँ पर return के chances काफी high आपको देखने को मिल जाएंगे तो spot के अंदर why बन सकता है उसकी बाद next question था oh my coin को लेके यहाँ से मैं आपको buying बताता हुआ रहा हूँ काफी bullish देखने को मिल रहा है मेरे साब से शिबाइनो के अंदर एक breakout हमें देखने को मिल सकता है बहुत बार एक resistance ही test कर चुका है तो अगर आपको anti लेनी है तो शिबाइनो can be a good option यहाँ पे एक ascending triangle का breakout आपको रेखने को मिल सकता है आने वाले कुछी घंटों के अंदर ना नेक्स कोशन था वन इंच कोईन को लेके जो कि अगेन धोड़ा bullish रेखने को मिल रहा है रेकवरी कर रहा है यहाँ पे भी एक ascending triangle की formation हो रही है मेरे साब से एगर आपको किसी अगला कोशन था नियोरो कोईन को लेकर इसके ना दो तरीके में आपको बता जाए एंटी लेने के कल आपको वीडियो याद हो तो पहला तरीका है अगर पैस यहां तक फॉल करके आता है यहां पे एक डिटेस देता है तो एक्टोल इंटी बनेगी जो कि यह दोनों लेवल इसके एक्टोल सपोर्ट है मार्क करना लेवल को 0.01559 का और 0.00126 डॉलर के लेवल यह दोनों लेवल बहुत इंपॉर्टन है यहां पे नियोरो कोईन के लिए यहां से जम के चांसे साही रहेंगे इसके अंदर भी यहां पर मैं आपको एंटी बनाई थी जहां से अच्छा फंभी कर चुका है अभी भी करेंट प्राइस पे एक स्पॉर्ट बहीं मनाया सकती है यहां से अच्छी रिकपरी आने के चांसे बनेंगे फ्टीम के अंदर बाकि इसके अंदर अगर आपको सेव वाइंग करनी है तो 1.6 डॉलर का लेबल हमें देखने को मिलता है अगला कोशन था इच्फई को लेके जो कि अगें मुलिश देखने को मिल रहा है एक अच्छा डिटास यहां पर दे रहा है चांसे दार हाई कि इसके अंदर भी हमें यहां से एक अच्छी रिकपरी देखने को मिल जाएगी बट उतना मुलिश नहीं है क्योंकि वॉलिम इतनी हाई नहीं है तो अगर आपको एगन लेयर या इच्फई दोनों ऐसे एक को पिक करना हो तो आई तिंग एगन लेयर कैन भी या बैटर ओप्शन ना नेक्स कोशन था जाई को लेकर जूकि आप करेंटली देख सकते हो अगें वही चीज़ कर रहा है ट्रिपल बॉटम बैटर्न यहां पर बंदब हमें देख रहा है और अगें वही असेंडिंग ट्रेंगल फॉर्मेशन करने जा रहा है मेरे साब से स्केंडर भी रिकवरी आ सकती है इस पॉर्ड बाइंग चाहते हो तो ले सकते हो लॉंग टम के लिए ना लास्ट कोशन था होपी को लेगे जो कि मैंने आपको जैसे की बताया 70% के आसफ़ फॉर्म कर चुका है हमारी भाइंग से मेरे साब से 50% प्रॉफिट हम अल्लेडी बुक कर चुके थे जब यह 30% फॉर्म कर रहा था अब बागी का 50% आप बुक कर सकते हो क्योंकि यहां पर आल्मोस आपने लगग लगग 50-60% प्रॉफिट मना लिया होगा होग के अंदर जो कि मेरे साफ से इनफ रहता है और आज के लिए मैं बस एक लॉंग ट्रेड लिया है बिटकोइन के अंदर जिसका मैं आपको यहां पर बता दिया है और दूसरा मैं शिवा इनुकाइन के इंदर यहां पर एक स्पॉर्ड वाइंग करिए इसके बारे मैं मैं आज के लिए बस यही अपडेट ना नेक्स वीडियो के लिए मिलता है बागी इन सारी टेर्स को मैं बरसली बिंके एक्शेंज के उपर लेता हूं स्पॉर्ट में भी और डरिवेटिव में भी बागी अगर मुझे यहां पर नौन के वाई सी एक्शेंज के उपर टेट करन हाने ना ताकि आप एक्ट्रा मेनिफिट उठाबाओ